हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल maths with Ravilogy में। दोस्तों मैं हूं रवि और आज हम विज्ञान कक्षा 8 चैप्टर नंबर है 16, नाम है प्रकाश, इसके Important question Answer करेंगे जो कि अक्सर बोर्ड में पूछे जाते हैं। और इसके साथ ही मैं सारे के सारे क्वेश्चन आंसर इस पार्ट से रिलेटिव जितने भी हैं वो सारे आपको इसी एक ही वीडियो में कराने वाला हूँ और ये भी बताने वाला हूँ कि कौन से क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो हम टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, पहला ही सवाल पढ़ लेते हैं कि मान लीजिए आप एक अंधेरे कमरे में हैं और क्या आप कमरे में वस्तुओं को देख सकते हैं, क्या आप कमरे के बाहर की वस्तुओं को देख सकते हैं, व्याख्या कीजिए। तो आपको बताना है। आंसर होगा जब किसी वस्तु से प्रकाश परावर्तित होकर हमारी आंखों तक पहुंचता है तो हम उस वस्तु को देख सकते हैं। यानी कि जब प्रकाश परावर्तित होगा ना, जब आंख के अंदर जाकर फिर से परावर्तित होकर वापस बाहर आएगा तो ही हम वस्तु को देख पाएंगे। लेकिन अगर अंधेरे कमरे में प्रकाश उपस्थित नहीं है जिसके कारण वस्तु से कोई प्रकाश जो परावर्तित नहीं होगा, इसलिए क्या होता है कि अंधेरे में जब आप किसी कमरे में जाते हैं तो अगर अंधेरा हो तो उसकी उसमें पड़ी वस्तुओं को हम इसलिए नहीं देख पाते क्योंकि वहाँ से प्रकाश परावर्तित होकर हमारी आँख के यानी कि रेटिना पर नहीं पहुँच पाता है, तो उस स्थिति में हम नहीं देख पाएंगे। हम अंधेरे कमरे में रखी वस्तुओं को देखने में सक्षम नहीं होते हैं, लेकिन हम कमरे के बाहर की वस्तुओं को तभी देख सकते हैं जब कमरे के बाहर प्रकाश हो। तो जब प्रकाश होगा यानी कि प्रकाश होगा तभी हम वस्तु को देख पाएंगे। ठीक है, यहाँ समझ गए आप, तो यह आपका क्वेश्चन हो गया। नेक्स्ट पढ़ते हैं हम, इसमें पूछा गया कि निम्न में से प्रत्येक के स्थान के सामने लिखिए जो भी जो उसका कारण है वो लिखना है। यदि प्रकाश की एक समांतर किरण पुंज इनसे टकराए तो नियमित जो परावर्तन होगा विस्तृत होगा, प्रत्येक स्थिति में अपने उत्तर का औचित्य दीजिए। यानी कि क्या होगा, तो पॉलिश युक्त लकड़ी की मेज, अगर इस पर कोई प्रकाश की किरण टकराएगी तो क्या होगा, तो इसका आंसर है कि जो पॉलिश की गई लकड़ी की मेज में नियमित परावर्तन होगा क्योंकि पॉलिश करने पर उसका पृष्ठ चिकना हो जाता है, यानी कि वहाँ से वो परावर्तित होकर दूसरी तरफ लौट जाएगा, यानी कि परावर्तित होगा। दूसरा है कि चौक पाउडर, तो बुरादा होता है चौक का, तो उससे क्या होगा प्रकाश का, तो चौक पाउडर से विस्तृत परावर्तन होगा क्योंकि इससे अनियमित सतह बनती है, यानी कि पाउडर तो एक ढेर जैसा होता है एक से, तो उससे परावर्तन वापस सही से नहीं हो पाएगा, यानी इसकी उससे विस्तृत हो जाएगी, यानी कि वो फैल जाएगी। विस्तृत होना मतलब जैसे एक दिशा में यूं अगर जाती है ना, जैसे तीन किरणें ऐसी है तो ये एक जाकर एक दिशा पर जाकर वापस ऐसे मिल जाएगी, लेकिन इसमें क्या होगा कि ऐसे जाती हुई आगे जाकर वापस यहाँ नहीं होके यहाँ फैल जाएगी, इस तरीके से, इस प्रकार से फैल जाएगी। नेक्स्ट है कि गत्ते का पृष्ठ, गत्ता यानी कि कागज़ की गत्ते पर जो प्रकाश परावर्तित होगा तो क्या होगा, तो गत्ता एक गत्ते का पृष्ठ होता है ना, उससे प्रकाश विस्तृत परावर्तित होगा क्योंकि यह अनियमित सतह होती है, यानी कि उबड़ खाबड़ टाइप की होती है अगर ध्यान से देखोगे तो उसको। नेक्स्ट है कि संगमरमर के फर्श पर फैला जल, पानी के ऊपर आपको संगमरमर की जो फर्श है उससे क्या होगा, तो संगमरमर की जो फर्श पर पानी फैल जाने के कारण नियमित प्रकाश परावर्तित होगा, क्योंकि इस स्थिति में क्या होता है कि संगमरमर की जो फर्श पर पानी है उसकी उपस्थिति में पानी चिकना हो जाता है, तो जिसके कारण वो परावर्तित होकर फैल जाएगा, परावर्तित हो जाएगा। नेक्स्ट है कि दर्पण का, तो दर्पण में नियमित प्रकाश होगा क्योंकि यह चिकनी सतह है और चिकनी सतह से प्रकाश परावर्तित हो जाता है। नेक्स्ट पढ़ते हैं, नेक्स्ट में क्या पूछा गया है, कागज का टुकड़ा। तो कागज के टुकड़े से क्या होगा वो देख लेते हैं। कागज के टुकड़े से क्या होगा, कागज के टुकड़े से विशिष्ट परावर्तित होगा क्योंकि इसकी सतह अनियमित होती है, यानी कि व्यवस्थित नहीं होती, ऊपर नीचे होती है। चौथा क्वेश्चन पढ़ते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अक्सर ये आगे की क्लासों में पूछा जाता है और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, पढ़ लेना ध्यान से। तो परावर्तन के नियम बताइए, परावर्तन के क्या क्या नियम है वो आपको ध्यान से रट लेने एक तरीके से। पहला नियम है कि पृष्ठ पर आपतित किरण, जो जैसे मैंने पृष्ठ बना दी इस प्रकार की पृष्ठ, तो पृष्ठ पर आपतित किरण यानी कि जो किरण आ रही है ना, यहाँ से आती हुई किरण को इसको बोलेंगे आपतित किरण, और परावर्तित किरण और आपतन बिंदु पर खींचा गया अभिलंब, ये तीनों एक ही तल में होते हैं। तो आने वाली और फिर जाने वाली ये सब यानी कि एक ही तल, तल एक ही होगा तभी जाके परावर्तित होगी, तल एक ही होगा यानी कि इसी तल से सब कुछ चीज़ें होगी। आई और अगर बाहर भी गई है ना तो ये इस प्रकार से, तो एक तल एक ही बनेगा, ये समझ लेना आपको। नेक्स्ट है कि दूसरा इसका नियम है कि आपतन कोण परावर्तन कोण के सदैव बराबर होता है, यानी कि आई बराबर आर, आपने पढ़ा होगा आई बराबर आर, छोटा आर स्मॉल आर होता है वो बराबर होता है। तो इस प्रकार से लिखते हैं कि कोण आई बराबर है ना कोण आर, इस प्रकार से लिखा जाता है इसको, तो इसको भी आप रट लेना, यानी कि परावर्तन कोण और आपतन कोण दोनों ही बराबर होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, यह दर्शाने के लिए कि आपतित किरण, परावर्तित किरण तथा आपतन बिंदु एक ही अभिलंब के अंदर होते हैं, एक क्रियाकलाप दीजिए। तो इसको क्रियाकलाप कर लेना है, लेकिन मैं आपको क्रियाकलाप पूरा बता देता हूँ। क्या है कि हम एक मेज पर कागज़ की एक सफ़ेद सीट बिछा देंगे, इसके बाद एक कंघी लेंगे और जिससे जिसके बीच में एक दांत को छोड़कर अन्य सभी दांतों को ढक लेंगे। कागज़ की सीट के लंबवत कंघी देख मतलब कंघी को रख देंगे। अब टार्च की सहायता से मतलब बैटरी की सहायता से कंघी पर प्रकाश डालेंगे तो हम देखते हैं कि कंघी के उस एकमात्र दांते से प्रकाश की जो सीधी किरण है दूसरी ओर जाती हुई दिखाई अपने को देती है। इस स्थिति में प्रकाश किरण के मार्ग से समतल दर्पण की ओर एक पट्टी रख देते हैं और अब इस सीट को टेबल के किनारे थोड़ा आगे की तरफ बढ़ाकर सीट के उस भाग को जहां प्रकाश पड़ रही है उसे बीच में से काटते हुए प्रकाश जो काटे गए भाग को थोड़ा मोड़ देते हैं और कागज़ को मूल स्थिति में वापस लाते हैं। इस स्थिति में कागज़ का यह एक भाग एक तल को निरूपित करता है और जहां आपतित किरण, परावर्तित किरण और अभिलंब परावर्तित तीनों एक ही बिंदु पर मिलते हैं। तो इस प्रकार से आपको ये प्रयोग कर लेना है और चित्र आपको किताब से देखकर बना लेना है।
वहाँ पर पूरा का पूरा बना रखा है। अब हम रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है और वहाँ से आपको देखना है कि एक समतल दर्पण के सामने एक मीटर दूर खड़ा एक व्यक्ति अपने प्रतिबिंब से कितना दूर होगा। समतल दर्पण है, अगर आ, समतल दर्पण के एक मीटर पास में खड़ा होगा तो प्रतिबिंब दो मीटर दूर जाकर बनेगा, ये ध्यान रख लेना आपको, दो मीटर दूर दिखाई देगा, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन है कि यदि किसी समतल दर्पण के सामने खड़े होकर आप अपने दाएं हिस्से, दाएं हाथ से अपने कान को छुए तो दर्पण में ऐसा लगेगा कि आपका दायां कान कौन सा है, बायां कान लग रहा है। तो ऐसा किस लिए होता है वो देख लेना। तो इसमें क्या होता है कि जो दाएं हाथ को अपने कान से बाएं कान से छुओगे तो ऐसा लगेगा आपको बाएं कान को छू रहे हैं, तो इस प्रकार तो आपको ऐसा लगेगा कि जैसे आप दाएं कान को छू रहे हैं। नेक्स्ट है कि जब आप नेक्स्ट है कि जब आप मंद प्रकाश में देखते हैं तो आपकी पुतली का साइज क्या होता है। तो मंद प्रकाश में देखने पर क्या होता है, जैसे अंधेरे कमरे की बात करूँ तो पुतली का साइज क्या होता है, बड़ा हो जाता है, यहाँ लिखना बड़ा हो जाता है। और अगर तेज प्रकाश में जाओगे, जैसे आप धूप में जाओगे एकदम से, तो आपकी पुतलियाँ सिकुड़ जाएगी, छोटी आंखें हो जाती है एक तरीके से। रात्रि में पक्षियों के नेत्रों की शल्काओं की संख्या की अपेक्षा शंकुओं की संख्या होती है, तो क्या होती है, तो वो होती रात्रि में पक्षियों की शल्काओं की संख्या की अपेक्षा शंकुओं की संख्या कम होती है। सातवां और आठवां क्वेश्चन में आपको क्या है कि सही पर टिक करना है, तो क्वेश्चन को पढ़ लेते हैं। आपतन कोण परावर्तन कोण के बराबर होता है, तो क्या हमेशा बराबर होता है, सदैव बराबर होता है, कभी कभी विशेष दिशाओं में, कभी नहीं। तो जैसे मैंने आपको नियम बताया था, तो नियम के अनुसार सदैव बराबर होता है, इसका आंसर होगा सदैव। नेक्स्ट है कि समतल दर्पण, नेक्स्ट है कि समतल दर्पण द्वारा बनाया गया प्रतिबिंब होता है। एक समतल दर्पण से जो प्रतिबिंब होगा वो कैसा होगा, तो आभासी दर्पण के पीछे और आवर्तित, आभासी दर्पण के पीछे और बिंब के साइज के आकार का। देखो दर्पण, समतल दर्पण बनेगा तो बिंब के पहली बात तो क्या होगा कि जैसे दर्पण के, जैसे अपने देख लिए कांच के अंदर देख रहे हैं तो कांच के अंदर दिखता हुआ क्या आभासी रहेगा वो, और क्या बनेगा दर्पण के पीछे बनता है, लेकिन वो ट्रांसपोर्ट होकर परावर्तित होकर आगे की ओर दिखाई देता है, लेकिन बिंब के साइज के आकार का ही होगा, ये ध्यान रख लेना। साइज उसकी बराबर होगी, ऐसा नहीं कि आप जैसे कांच में देख रहे हो तो आप एकदम से बड़े बड़े लग जाओगे, ऐसा नहीं, साइज वैसी की वैसी रहेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, केलाइडोस्कोप की रचना कीजिए और उसका वर्णन बताइए। तो केलाइडोस्कोप बनाने के लिए तीन आयताकार दर्पण पट्टियां लेते हैं और इन तीनों को प्रिज्म की आकृति के अनुसार उसको जोड़ लेते हैं। इस प्रकार से तीनों को प्रिज्म की आकृति से जोड़ लेते हैं। इस प्रिज्म को एक मोटे कार्डबोर्ड की एक बेलनाकार लंबी ट्यूब में डालकर उसे स्थिर कर देते हैं और ट्यूब के अंदर एक भाग को छिद्रयुक्त कार्डबोर्ड डिस्क से बंद कर देते हैं और डिस्क को टिकाऊ बनाने के लिए एक पारदर्शी प्लास्टिक शीट को नीचे चिपका देते हैं और दूसरे भाग को वृत्ताकार प्लेट के दर्पण को छूते हुए इन चित्रों को बनाने की कोशिश करते हैं और इन रंगीन कांच के छोटे-छोटे चित्र रख देते हैं और बाहर आई हुई जो इस इसके बाहर इस प्रकार घिसी हुई एक प्लेट लगा देते हैं। तो ये चित्र जो जो मैंने बताया आपको इस प्रकार से लिख लेना है, इसका चित्र है आपको वह मिल जाएगा, कहाँ पे, बुक में मिल जाएगा।
नेक्स्ट है कि मानव नेत्र का नामांकित चित्र बनाइए। देखिए चित्र तो आपकी बुक में बना हुआ है, आपको थोड़ा सा बुक का भी सहारा लेना है, ऐसा नहीं कि सारी चीज़ें मैं बता दूं आप कुछ ही ना करो। तो एक तरीके से यह आपका होमवर्क है कि चित्र आप वहाँ से देखोगे, कहाँ, किताब में जाकर देखोगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गुरमीत लेजर टॉर्च के द्वारा क्रियाकलाप छः पॉइंट एक को ऐड को करना चाहता है, तो ये भी आप अपने सर की सहायता से या जो क्लास में पढ़ाया होगा उस हिसाब से आप इसको कर लेंगे, ऐसा कुछ करने वाली बात नहीं है। वर्णन कीजिए कि आप अपने नेत्र की देखभाल कैसे करेंगे, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। वैसे भी आपको याद कर लेना चाहिए कि अपनी आंखों की सुरक्षा कैसे करनी है। तो पहला है कि तीव्र प्रकाश स्रोतों, जैसे प्रकाश हो गया है ना, सूर्य का प्रकाश हो गया, लेजर हो गया, शक्तिशाली प्रकाश जिससे भी एकदम से फुल प्रकाश आता है, उसके सामने आपको सीधी आंख से नहीं देखना चाहिए। दूसरा है कि आंखों को धूल से इनसे बचाना चाहिए और साफ पानी से हमेशा इसको धोना चाहिए, आंखों को रगड़ना नहीं चाहिए, इससे क्या होता है कि आंख में प्रॉब्लम हो सकती है। और पढ़ते समय बहुत ही ज़्यादा पास में रहकर नहीं पढ़ना है, मोबाइल अगर मोबाइल या इन चीज़ों को भी अगर देखते हैं तो उनको ज़्यादा पास में लेकर नहीं देखना है, उनकी एक निश्चित दूरी होती है उसके वहाँ रखकर इसको देखना चाहिए और आंखों को हमेशा साफ जल से धोना चाहिए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि परावर्तित किरण आपतित किरण नब्बे डिग्री का कोण बनाए तो आपतन कोण कितना होगा, इसको देखना है। तो आई बराबर आर आपको पता है, आपको पता है कि आपतन कोण और परावर्तन कोण बराबर होता है, लेकिन प्रश्न कह रहा है कि अगर इन दोनों का योग अगर 90 डिग्री हो, है ना, तो क्या होगा। तो आई प्लस आर 90 डिग्री हो गया, चूंकि आई बराबर आर होता है तो ये तो दोनों आर हो गया, तो इसको हम आई मान लेते हैं। और ऐसा करने पर क्या होगा कि दो आई बराबर क्या हो 90 डिग्री हो गया, तो आई का मान क्या हो गया 45 डिग्री हो गया। तो क्योंकि देखो 90 डिग्री का कोण है और आई प्लस आर बराबर 90 डिग्री हो रहा है, तो आई और आर को हम अलग अलग करते हैं। तो आपको पता है कि नब्बे का आधा पैंतालीस पैंतालीस, तो दोनों कोणों का मान क्या हो जाएगा, एक कोण पैंतालीस का दूसरा भी पैंतालीस का हो जाएगा। यदि दो समांतर समतल दर्पण एक दूसरे से चालीस सेंटीमीटर के अंतराल पर रखे हैं तो इनके बीच रखी एक मोमबत्ती कितने प्रतिबिंब बनेंगे उसके, तो उसके अनंत, जैसे समतल दर्पण की बात कर रही है और चालीस सेंटीमीटर के अंतराल पर रखे तो उसमें क्या है कि अनंत बहुत सारे प्रतिबिंब बन जाएंगे। ये भी आपकी किताब का सवाल है। तो I hope कि आपको यहाँ तक वीडियो समझ में आई होगी और मैंने क्वेश्चन बताए वो भी समझ में आए होंगे। आंसर आप आराम से वीडियो को पॉज करके लिख लेंगे और इसी प्रकार की और वीडियो देखने के लिए आप हमारी जो प्लेलिस्ट है उसको जाकर देख लेंगे। आ, मिलते हैं हम अगली वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ। तब तक आप पढ़ाई करते रहिए और अपना ध्यान रखें। जय हिंद।